Hello everyone, I am Gaurav Rao, your mathematics mentor, welcoming you all to Adda247 school. तो बच्चों, हम सब लोग हैं आपके integration की जर्नी पर और इस integration की जर्नी के आखिरी कुछ पड़ावों में हम आ चुके हैं। आखिरी कुछ पड़ावों में हमें, हम आप पहुँचे हैं 7.11 या फिर आप कई बार बोलते हो 7.11, उस एक्सरसाइज पर आप पहुँचे हैं। हमने ऑलरेडी 10 एक्सरसाइजेज ऑलरेडी कर ली हैं बच्चों। 10 एक्सरसाइजेज करते हुए हमने ढेर सारे क्वेश्चन कर लिए हैं। सारे कंसेप्ट्स, इतने सारे क्वेश्चंस करने के बाद I am sure आप integration के रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हो चुके होंगे। आज हम करने वाले हैं 7.11, जिसमें बेटा हमने यूज़ करनी है प्रॉपर्टीज़ ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल। हम यूज़ करने वाले हैं बच्चों properties of definite integral. Definite integral की बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करेंगे। इन प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करते हुए, इन प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करते हुए बच्चों हम ढेर सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो आ जाइए जल्दी से, सारा का सारा फोकस यहाँ पर। चलिए देखिए, by using the properties of definite integrals evaluate the integral. Properties use करते हुए आपको इन integrals को इवैल्यूएट करना है। तो आपको जो आई दिया है वो दिया है 0 से pi by 2 cos square x d x. अब बेटा, अब बेटा मैं एक प्रॉपर्टी जानता हूं, मैं क्या एक प्रॉपर्टी जानता हूं, 0 to a f of x d x ये इक्वल होता है 0 to a f of a minus x d x के। ये प्रॉपर्टी मैं जानता हूं। इस प्रॉपर्टी को बिल्कुल गांठ बांध लो बेटा, इस प्रॉपर्टी को बिल्कुल गांठ बांध लो। इस प्रॉपर्टी को मल्टीपल बार हम यूज करने वाले हैं, मल्टीपल टाइम्स इस प्रॉपर्टी को यूज करने वाले हैं बेटा। तो 0 to pi by 2 cos square x d x को मैं क्या लिख सकता हूं, I equal to 0 से pi by 2 cos square x की जगह बेटा pi by 2 minus x d x, ये लिख सकते हैं। Cos square pi by 2 minus x d x ये लिख सकते हैं। अच्छा, यहां पर ये क्या हो जाएगा चेंज होके 0 से pi by 2 sine square x d x. अब वन टू, वन एंड 2 को ऐड करेंगे बेटा, ऐड करेंगे हम 1 एंड 2 को। एडिंग 1 एंड 2 क्या आएगा यहाँ पर, टू आई, आई प्लस आई हो जाएगा टू आई, 0 से pi by 2 cos square x plus sine square x d x. Cos square x plus sine square x बेटा 1 हो जाएगा आपका। यहाँ से क्या आ जाएगा टू आई इक्वल टू 0 से pi by 2 1 d x, और यहां से क्या आ जाएगा टू आई इक्वल टू 1 का integration होता है एक्स, एक्स 0 से पाई बाई 2, ठीक है। लिमिट रखोगे तो यहां से क्या आएगा बेटा two I equal to pi by 2 minus 0, तो आई आ जाएगा यहां से तुम्हारा पाई बाई 4।
ठीक है, ये आपका आंसर आ जाएगा। आई यहाँ पे पाई बाई फोर आ जाएगा आपका, ये आंसर आ जाएगा। तो इस प्रॉपर्टी का यूज करते ही ये सिंप्लीफाई हो गई। और ज़्यादातर क्वेश्चन में जब जब हम इस प्रॉपर्टी का बच्चों यूज करेंगे, जब जब हम इस प्रॉपर्टी का यूज करेंगे, ये ऐड वाला टर्मिनोलॉजी यूज होगी, जिससे टू आई बनेगा, I plus I two I बनेगा, और तुम्हारा राइट हैंड साइड एकदम सिंप्लीफाई हो जाएगा, बिल्कुल आराम से आप लोग क्वेश्चन सोल्व कर पाओगे। क्लियर? क्लियर है बेटा? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। जीरो से pi by two under root sine x upon under root sine x plus under root cos x. इसमें भी सेम प्रॉपर्टी का यूज करेंगे, ये तुम्हारा आई है, सेम प्रॉपर्टी का यूज करेंगे तो I इक्वल टू जीरो से pi by two under root sine pi by two minus x upon under root sine pi by two minus x plus under root cos pi by two minus x d x. यहां से बेटा पाई बाई टू से चेंज होगा तो सारे क्या हो जाएंगे, जीरो से pi by two cos of x upon under root cos x plus under root sine x. अब इन दोनों को ऐड कर दो, वन एंड टू को, वन एंड टू को ऐड जैसे ही करोगे टू आई क्या हो जाएगा तुम्हारा, जीरो से pi by two under root sine x. भाई डिनोमिनेटर सेम है, एलसीएम तुम्हारा ये सेम का सेम ही रहेगा, under root sine x plus under root cos x upon under root sine x plus under root cos x dx. वही वन डी एक्स आ गया, सेम सोल्व करोगे तुम्हारा तो सेम ही आंसर दे देगा, यहां पर भी सेम तुम्हारा आंसर दे देगा ये। क्लियर हुआ? एकदम सिंपल। उस प्रॉपर्टी का यूज करते ही मेरा बन गया बेटा, उस प्रॉपर्टी का जैसे ही मैंने यूज करा मेरा आंसर बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, sine three by two x d x, ये सेम ही है, आई ये ले लिया आपने, सेम प्रॉपर्टी का यूज करो तो आई क्या हो जाएगा आपका, जीरो से पाई बाई टू साइन की power three by two pi by two minus x upon sine की power three by two pi by two minus x plus cos की power three by two pi by two minus x d x. Change हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जीरो से पाई बाई टू कोस की power three by two pi by two minus x upon cos की power three by two pi by two, sorry pi by two को यहाँ पर बेटा ये एक्स भी तो हो जाएगा, चेंज ही कर लिया तो हमने, ये चेंज कर लिया तो हमने ये बन गया एक्स आपका, ठीक है, ये बन गया आपका एक्स, यहाँ पर भी ये हो जाएगा आपका एक्स, ये हो गया आपका एक्स, और प्लस साइन की power three by two x d x. अब बेटा इन दोनों को ऐड करोगे, एलसीएम सेम वही बन जाएगा, two I equal to zero से pi by two one d x, same बनेगा। देखो तीनों में हम सेम जगह अराइव कर गए, प्रॉपर्टी जैसे ही आपने लगाई सेम जगह अराइव कर गए हम। जैसे ही आप प्रॉपर्टी लगा रहे हो सब में यही आ जा रहा है, और यहां से आंसर आपका फिर क्या आएगा, पाई बाई टू आएगा, जीरो से पाई बाई टू था, पाई बाई टू आएगा तो आई बन जाएगा पाई बाई फोर। ये आपका आंसर हो गया। क्लियर है? ठीक है, क्लियर हुआ। अगले क्वेश्चन पे आए, चलो अगला क्वेश्चन देखो। सेम बेटा, ये तुम्हारा अगर आय है, ये तुम्हारा अगर आय है तो आय क्या होगा, प्रॉपर्टी लगाओगे तो जीरो से पाई बाई टू कोस की power five pi by two minus x upon sine की power five pi by two minus x plus cos की power five pi by two minus x d x. इसको सिंप्लीफाई करोगे तो क्या आएगा, जीरो से पाई बाई टू साइन की power five x upon cos की power five x plus sine की power five x d x. Add करना बेटा, ऐड जैसे ही करोगे क्या आएगा यहां से तुम्हारा two I equal to sine की पावर फाइव और कोस की पावर फाइव ऊपर और ये भी नीचे, तो फिर से वही तुम्हारा वन डी एक्स बनेगा जीरो से पाई बाई टू, और इसका आंसर तुम निकाल लोगे। एक ही चारों क्वेश्चन में एक ही प्रॉपर्टी लगाई है, सेम जगह अराइव कर जा रहा हूं, चारों क्वेश्चन में सेम प्रॉपर्टी लगाई है। मैंने बोला भी इस प्रॉपर्टी का बहुत बार यूज करने वाले हैं। जीरो से a f x d x क्या हो जाता है, जीरो से a f of a minus x d x. Remember this property, बहुत काम की है, पूरी एक्सरसाइज में बहुत बार लगातार यूज हो रही है। प्रॉपर्टी सारी याद रखनी है, बट इससे हम ऑलमोस्ट सेम जगह अराइव भी कर रहे हैं, बार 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 सेम जगह हम अराइव भी कर रहे हैं। चलिए आगे देखिए, माइनस फाइव से five mod of x plus two. अब बेटा तुम जानते हो ये mod of x plus two है, ये mod of x plus two है, ये क्या होगा minus of x plus two. जब तक x जो है, x कहां से कहां तक, माइनस फाइव से लेके माइनस फाइव से लेके माइनस टू तक है, और माइनस टू से फाइव तक आपका ये पॉजिटिव ही हो जाएगा, माइनस टू से फाइव तक पॉजिटिव ही हो जाएगा। जैसे ही माइनस टू आएगा तो जीरो बन जाएगा। तो अब मैं इसको ब्रेक कर लूंगा, इसको ब्रेक करूंगा तो माइनस फाइव से minus two minus of x plus two d x, प्लस प्रॉपर्टी यूज कर रहा हूं मैं, प्लस माइनस टू से लेके फाइव एक्स प्लस टू की जगह x plus two d x. ये प्रॉपर्टी लगा ली मैंने, ये प्रॉपर्टी लगा ली। क्या होती है प्रॉपर्टी? ए से b f x d x क्या हो जाता है, ए से c f x d x plus c से b f x d x. ये वाली प्रॉपर्टी मैं लगा रहा हूं। अब इसका integration तुम जानते ही हो, इससे तुम आंसर निकाल लोगे। यहां से आंसर निकालने में आप लोगों को कोई चैलेंज नहीं आएगा। थोड़ा सा काम मेरे बच्चों तुम्हें भी तो करना है, राइट? थोड़ा सा काम आप लोगों को भी करना है, बिल्कुल सब कुछ सिंप्लीफाई करके दे रहा हूं। फाइनल कैलकुलेशन तो आप लोग भी तो करोगे, फाइनल कैलकुलेशन तो आप लोग भी तो करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। सेम बेटा मेरे को दिख रहा है यहाँ पे भी लॉग की प्रॉपर्टी लगानी है, तो mod of x minus five, mod of x minus five क्या होगा, minus of x minus five जब तक एक्स बिलोंग कर रहा है टू से लेके बेटा फाइव तक, ठीक है। और ये प्लस हो जाएगा आपका, ऐसे का ऐसा हो जाएगा एक्स माइनस फाइव जब एक्स बिलोंग करेगा फाइव से एट तक। तो इसको क्या ब्रेक कर दूं मैं, इसको क्या ब्रेक कर दूं, टू से five minus of x minus five d x plus five से eight x minus five d x. इसको क्या लिख सकता हूं, two to five five minus x d x plus five to eight x minus five d x. Simple, बोलो इसमें कोई चैलेंज थोड़ी ना है। टू से फाइव और फाइव से एट में ब्रेक हो गया भाई, टू से फाइव और फाइव से एट में ब्रेक हो जाएगा, बोलो क्लियर है? क्लियर? तो प्रॉपर्टी लगाते ही हमारे सिंप्लीफाई हो जा रहे हैं। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Zero to one x into one minus x to the power n d x, ये तुम्हारा आई है। इसमें वो वाली property zero to a f of x d x फिर से लगाऊं, जीरो से a f of a minus x d x, तो यहां से क्या हो जाएगा तुम्हारा आई हो जाएगा बेटा मेरा, आई हो जाएगा जीरो से वन, एक्स की जगह one minus x, one minus x की जगह one minus x to the power n d x. क्या हो जाएगा ये, I equal to zero to one, one minus x, one minus one से वन जाएगा, एक्स प्लस का बच जाएगा x to the power n d x. ये बन गया बेटा, एक आई ये आ गया, एक आई ये आ गया तुम्हारा, बोलो ये बना। अब इस आई को क्या करो, जीरो से one x to the power n minus x to the power n plus one d x. इसका integration तुम जान ही रहे हो डायरेक्ट, इसका integration तुम जानते हो, x to the power n का हो जाएगा x to the power n plus one upon n plus one minus x to the power n plus one का हो जाएगा x to the power n plus two upon n plus two, और जीरो से लेके वन तक लिमिट आएगी। बोलो सिंप्लीफाई, एकदम प्रॉपर्टी लगाते ही सिंप्लीफाई होते चला गया। इसको सोल्व करना हमारे लिए टफ था, लेकिन जैसे ही मैंने ये लगाया तो इसको सिंप्लीफाई, और इसमें वो टू आई भी नहीं करना पड़ा बेटा, इसमें टू आई भी नहीं करना पड़ा मेरे को, एकदम सिंप्लीफाई होते हुए चला गया। क्लियर? अब तो लिमिट रखने का काम है, ये तो तुम कर दोगे, आपका आंसर आ जाएगा। परफेक्ट। बोलो भाई, चलो नेक्स्ट पर आओ। Zero to pi by four log of one plus tan x d x, ये है बेटा, ठीक है। इसमें फिर से पहले वाली प्रॉपर्टी लगाओ तो मैं आई को क्या लिख सकता हूं, जीरो से pi by four log of one plus tan pi by four minus x, ठीक है, ये लिख सकता हूं मैं। Log of one plus tan pi by four minus x. अभी टेन ए माइनस बी वाली प्रॉपर्टी लगा दो, टेंजेंट ए माइनस बी क्या होता है, tangent A minus tangent B upon one plus tan A tan B. ये प्रॉपर्टी लगाऊं मैं, zero to pi by four log of one plus tangent pi by four minus tangent x upon one plus tangent pi by four into tangent x d x. Tangent pi by four बेटा वन होता है, tangent pi by four one होता है, zero to pi by four log of tangent pi by four आपका वन होता है, तो ये क्या हो जाएगा one minus tan x upon one plus tangent x d x. Log of one minus tan x upon log of one plus tan x, इसको सिंप्लीफाई करने लगोगे क्या आ जाएगा, जीरो से पाई बाई फोर, देखो log of one minus tan x है, log of one plus tan x है, और ये वन प्लस तो है ही, ये वन प्लस तो साथ ही चल रहा था, इसको सिंप्लीफाई करने लगो, log of one plus tan x plus one minus tan x upon one plus tan x d x. Tangent x से टेंजेंट एक्स चला गया बेटा, zero to pi by four log of two upon one plus tan x, zero से pi by four log of two upon one plus tan x आ गया। इसको क्या लिख दूं मैं, जीरो से पाई बाई फोर लॉग की प्रॉपर्टी लगा के log two d x minus zero से pi by four log of one plus tan x.
सिंपल है ना। Log of a upon b, log of a upon b को मैंने लिख दिया बेटा log a minus log b, ये लगा दिया। और यहां इसका integration अब तुम जान ही रहे हो, ठीक है। ये तुम्हारा यू का यू आई बन गया, ये तुम्हारा यू का यू आई बन गया, जीरो से pi by four log two d x minus I, तो आई इसके बराबर आ गया। तो टू आई जीरो से pi by four log two d x, log two तो कांस्टेंट है, तो यहाँ से टू आई क्या हो जाएगा, टू आई हो जाएगा यहाँ से log टू बाहर, एक्स की जगह पाई बाई फोर, ये बन गया, आई बन गया pi by eight log two, I बन गया pi by eight log two. Clear है? बोलो बेटा, क्लियर हुआ? एकदम सिंपल। बस ये tan pi by four minus x जैसे ही तुमने यूज करा और ये सिंप्लीफाई होते हुए चला गया, सिंप्लीफाई होते होते इसने फाइनली आपका आंसर दे दिया है बेटा। क्लियर? बोलो भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आओ जी। आई क्या है तुम्हारा, zero to two x root two minus x d x, वही प्रॉपर्टी फिर से लगानी है, zero to a f x d x होता है zero to a f of a minus x d x, यही प्रॉपर्टी यहां पर लगा लो। तो आई यहां पर क्या बनेगा तुम्हारा, zero to two two minus x root two minus x की जगह two minus x d x. तो यहाँ पे आई तुम्हारा क्या बन गया बेटा, zero to two two minus x और रूट में बचा केवल एक्स डी एक्स। सिंपल। अब तो इसका integration को two root x minus x root x d x, simple, x की पावर हाफ, एक्स की पावर थ्री बाई टू, इसका integration कर देना, लिमिट रख देना, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे ही बेटा लिमिट पुट करोगे और ये रखोगे आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर हुआ? बोलो भाई, एकदम क्लियर हुआ? सिंपल, बड़ी काम की प्रॉपर्टी है ये बेटा, बहुत ज्यादा काम आने वाली प्रॉपर्टी है। लगातार इसका यूज कर रहे हैं, हमारे क्वेश्चंस एकदम सिंप्लीफाई होते हुए जा रहे हैं, इसको यूज करते ही, इसको यूज करते ही एकदम सिंप्लीफाई होते जा रहे हैं हमारे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट पर आइए। Zero to pi by two, two log sine x minus log sine two x d x, ये है बेटा। तो मेरे को इसमें साइन टू एक्स का फॉर्मूला आता है, साइन टू एक्स का फॉर्मूला रखूं, आई हो जाएगा मेरा जीरो से pi by two, two log sine x minus log of two sine x cos x d x.
ठीक है, ये आपका मैंने साइन टू एक्स को ओपन करके लिख दिया बेटा, साइन टू एक्स को अब ओपन करके लिख दिया। अब इसको क्या लिख सकते हैं, I equal to zero से pi by two, two log sine x minus sine A B C, इसको क्या लिख सकते हैं, sine A plus, sorry log of A B C, log A plus log B plus log C, ये लिख सकता हूं मैं इसको, बिल्कुल लिख सकते हैं डी एक्स। यहां से सिंप्लीफाई करेंगे तो जीरो से पाई बाई टू, जीरो से pi by two log sine x में से एक log sine x घटेगा तो क्या बन जाएगा, log sine x minus log two minus log cos x d x. ठीक है, log sine x minus log cos x minus log two. अब क्या करो, अब पहले वाली प्रॉपर्टी लगाओ, प्रॉपर्टी लगाओगे तो जीरो से pi by two log of क्या बनेगा तुम्हारा यहाँ पे, sine x minus log two minus log cos x था। अब इसको चेंज करो, sine pi by two x हो जाएगा cos x minus log of two minus ये हो जाएगा log of sine x d x. अब इसको और इसको वन और टू को ऐड कर देना बेटा, वन और टू को ऐड करना, वन और टू को जैसे ही ऐड करोगे, ऐड वन एंड टू क्या आएगा, ट्वाइस ऑफ आई आ जाएगा तुम्हारा जीरो से पाई बाई टू बेटा। log sine x से log sine x जाएगा, log cos x से log cos x जाएगा, ये दोनों चले जाएंगे, और ये minus two log two, minus two log two d x, ये पूरा कांस्टेंट है, डी एक्स का integration हो जाएगा x, डी एक्स का तुम्हारा integration हो जाएगा x, और फिर आप रख देना इसमें आंसर आ जाएगा आपका। ठीक है, लिमिट रखोगे आंसर आ जाएगा, क्लियर है, लिमिट रखोगे आंसर आ जाएगा। Next question, minus pi I क्या है आपका, माइनस पाई बाई टू से pi by two sine square x d x, ये है बेटा। तो माइनस ए से a f x d x, ठीक है, इसमें अगर फंक्शन इवन होता था तो हो जाता था ये twice of zero to a f x d x, अगर फंक्शन इवन होता था तो। ओड होता था अगर फंक्शन एफ एक्स अगर ओड होता था तो ये हो जाता था बेटा जीरो। अब साइन स्क्वायर एक्स आप जानते हो ये इवन आने वाला है, ये इवन फंक्शन आएगा क्योंकि ये क्या है, साइन एक्स का होल स्क्वायर। अब साइन ऑफ माइनस एक्स का भी होल स्क्वायर करोगे तो वो भी तुम्हारा साइन स्क्वायर एक्स ही आएगा। तो फंक्शन है तुम्हारा इवन, फंक्शन इवन है तो मैं इसको लिख लेता हूं ट्वाइस ऑफ जीरो से pi by two sine square x d x. अच्छा, अब इसमें पहले वाली प्रॉपर्टी लगाओगे तो ट्वाइस ऑफ जीरो से pi by two sine square pi by two minus x d x, ये बन जाएगा तुम्हारा, यहाँ से आई बन जाएगा ट्वाइस ऑफ जीरो से pi by two cos square x d x. अब इन दोनों को ऐड करना तो ट्वाइस ऑफ आई क्या बन जाएगा, टू तो आप बाहर कॉमन ले लेना, जीरो से pi by two sine square x plus cos square x one d x, ये हो गया आपका आंसर। integration करना आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, integration करोगे आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है, integration करोगे आपका फाइनल आंसर आ जाएगा बेटा। क्लियर है? चलिए आगे देखें, बोलो भाई आगे देखते हैं। चलिए जीरो से pi x d x upon one plus sine x, zero से pi x d x upon one plus sine x, ये तुम्हारा आई है। पहले वाली प्रॉपर्टी, सबसे पहले प्रॉपर्टी जीरो से पाई एक्स की जगह pi minus x d x upon one plus sine pi minus x, ठीक है बेटा। जैसे ही तुमने ये प्रॉपर्टी लगाई तो यहां से ये क्या हो गया तुम्हारा, जीरो से pi pi minus x upon one plus sine pi minus x तो साइन एक्स ही रहा डी एक्स, ठीक है। अब इन दोनों को ऐड करो, इन दोनों को ऐड करा तो बेटा ट्वाइस ऑफ आई जीरो से pi x plus pi minus x upon one plus sine x d x, यहां से क्या बन गया ट्वाइस ऑफ आई जीरो से पाई एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो गया बेटा, एक्स से एक्स अगर कैंसिल आउट हुआ तो यहां से ये क्या बन गया, एक्स से एक्स कैंसिल आउट हुआ, ये बन गया pi upon one plus sine x d x, ठीक है। ट्वाइस ऑफ आई बन गया तुम्हारा pi one plus sine x d x, pi को बाहर ले आओ, twice of I equal to pi zero से पाई और ऊपर नीचे वन माइनस साइन एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, वन माइनस साइन एक्स से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया इसको सिंप्लीफाई करने के लिए, d x. Twice of I equal to pi zero से pi one minus sine x upon one minus sine square x d x, ठीक है। यहां से क्या बन जाएगा twice of I pi zero to pi one minus sine x upon cos square x d x, यहां से बन जाएगा twice of I pi times zero to pi secant square x minus Sec x tan x d x. इसका integration आप लोग जान ही रहे हो, इसका integration जानते हो, लिमिट पुट करोगे आपका आंसर आ जाएगा बेटा। इसका integration तुम जानते ही हो, लिमिट पुट करोगे आंसर आ जाएगा। क्लियर? क्लियर है ये? एकदम क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आओ बेटा। माइनस पाई बाई टू से pi by two sine to the power seven x d x. बेटा ये होगा ओड फंक्शन। क्यों? साइन ऑफ माइनस एक्स होता है माइनस साइन एक्स, ठीक है, और साइन ऑफ माइनस एक्स की पावर को सेवन करोगे तो वो माइनस में ही आएगी, ठीक है। ये आ जाएगा ओड, ओड होते ही ये आंसर आ जाएगा आपका जीरो। ओड होते ही आपका आंसर दे देगा जीरो, कोई कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है। ओड फंक्शन माइनस ए से ए, माइनस ए से ए एफ एक्स डी एक्स, ये हो जाता है zero if f x is odd. अगर एफ एक्स ओड फंक्शन हो जाए तो ये हो जाता है जीरो। क्लियर? एफ एक्स अगर ओड फंक्शन हो जाए तो ये हो जाता है बेटा आपका जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आओ। Zero to two pi integration तुम्हें दिया है zero to two pi cos to the power five x d x. अच्छा, अब बेटा तुम लोग जानते हो एक प्रॉपर्टी, एक प्रॉपर्टी क्या जानते हो कि zero to two a, zero to two a f x d x, इस प्रॉपर्टी, अब ये दूसरी प्रॉपर्टी यूज कर रहा हूं, zero to two a f x d x क्या होता है, twice of zero to a f x d x if f of two a minus x की जो लिमिट है अपर लिमिट, अगर ये f of two a minus x, अगर ये एफ ऑफ एक्स के बराबर हो, अगर ये एफ ऑफ एक्स के बराबर हो बेटा, तो ये होता है twice of zero to a f x d x, और बेटा ये जीरो हो जाता है, ये जीरो हो जाता है if f of two a minus x minus f x के बराबर हो। ये प्रॉपर्टी याद रखना, ये प्रॉपर्टी बेटा आप याद रख लेना, ठीक है। तो अब cos to the power five two pi minus x, ये तुम्हारा बराबर आएगा cos to the power five x के, तो इसलिए इसको मैं क्या लिख सकता हूं, twice of zero to, twice of zero to a, मतलब इसके आधे करना है, ट्वाइस ऑफ जीरो से पाई, ट्वाइस ऑफ जीरो से pi cos to the power, cos to the power five x d x, ट्वाइस ऑफ जीरो से पाई कोस ऑफ फाइव ये आ गया, ठीक है। अब देखो बेटा, अब अगर फिर से ये वाली प्रॉपर्टी लगाऊं मैं, अब अगर फिर से मैं ये वाली प्रॉपर्टी लगाऊं तुम्हारे सामने, तो cos of five, cos of five pi minus x, cos to the power five pi minus x जो है ये हो जाएगा minus cos of five x, तो ये आपका आंसर दे देगा जीरो। दो बार सेम प्रॉपर्टी, इस प्रॉपर्टी को मैंने दो बार लगा लिया है, टू टाइम्स, दो बार ये सेम प्रॉपर्टी लगाई, आपका आंसर फाइनली जीरो आ गया बेटा। दो बार जैसे ही मैंने ये प्रॉपर्टी लगाई आपका आंसर आ गया जीरो। क्लियर हुआ? दो बार जैसे ही मैंने ये प्रॉपर्टी लगाई बेटा आपका आंसर आ गया जीरो। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Zero to pi by two sine x minus cos x upon one plus sine x cos x d x. Property लगाओ, जीरो से pi by two sine pi by two minus x minus cos pi by two minus x upon one plus sine pi by two minus x cos pi by two minus x d x. ये तुम्हारा आई हो गया, एक आई ये गिवन था ही, इसको सिंप्लीफाई किया तो ये क्या बन गया, जीरो से pi by two cos x minus sine x upon one plus cos x sine x. दोनों को बेटा ऐड कर दो तो टू आई इक्वल टू जीरो से pi by two, sine x में से साइन एक्स सब्ट्रैक्ट हुआ, cos x minus cos x में कोस एक्स ऐड हुआ, ऊपर बन गया जीरो, तो नीचे कुछ भी आए ये जीरो ही होने वाला है, तो ये बन गया आपका जीरो। एक प्रॉपर्टी लगाते ही जीरो आंसर आ गया। एक प्रॉपर्टी जैसे ही लगाई तुमने तुम्हारा आंसर बेटा जीरो आ गया। क्लियर? आंसर आ गया एकदम जीरो। क्लियर हुआ? दो दो मिनट में हर सवाल होते जा रहे हैं, ऑलमोस्ट हाफ एन आवर में हमने फिफ्टीन क्वेश्चन कर लिए हैं। हर दो मिनट में एक क्वेश्चन हो रहा है, बस सिंपली हमें प्रॉपर्टी लगानी है। प्रॉपर्टी को सोच समझ के जैसे ही लगाओगे, प्रॉपर्टी को जैसे ही सोच समझ के लगाओगे बेटा आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन तुम्हारा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा बहुत काफी ध्यान से भी करना पड़ेगा। Zero to pi log of one plus cos x d x, तो इसको मैं लिख सकता हूं I इक्वल टू जीरो से pi log of one plus cos pi minus x d x.
ठीक है, इसको मैं ये लिख सकता हूं। और बेटा तुम जानते हो cos of pi minus x minus cos x हो जाएगा, तो आई बन जाएगा तुम्हारा जीरो से pi log of one minus cos x d x, ये बन गया। ठीक है, अब इनको ऐड करना, एक आई तो ये था ही, तो ट्वाइस ऑफ आई क्या हो जाएगा तुम्हारा zero to pi log of one plus cos x plus log of one minus cos x d x, ये बन गया तुम्हारा। इन दोनों को ऐड करा आपने, ये बन गया। अब log of a plus log of b तो हो जाएगा log of a minus b, मतलब यहां से क्या आ जाएगा zero to pi log of ये इंटू ये a plus b into a minus b, तो one minus cos square x, log of one minus cos square x, यहां से क्या आ जाएगा जीरो से pi log of sine square x d x, और log of sine square x d x को बेटा log of sine square x d x को मैं ये लिख two I equal to log of zero से pi sine square d x, तो two log sine x d x. बेटा इस टू से ये टू इधर वाला चला जाएगा, इस टू से इस ये चला जाएगा तुम्हारा, आई तुम्हारा क्या आ गया जीरो से pi log of sine x d x, I आ गया हमारा जीरो से pi log of sine x d x. अच्छा, अब इसमें कौन सी वाली प्रॉपर्टी लगाओ, sine of pi minus x होता है बेटा तुम्हारा साइन एक्स, तो ये वाली प्रॉपर्टी लगाऊं zero to two a f x d x, ये हो जाता है, ये हो जाता है ट्वाइस ऑफ जीरो से a f x d x if f of two a minus x equal to f x. ठीक है, ये वाली प्रॉपर्टी मैं यहाँ पे लगाऊं तो ये क्या बन जाएगा, आई बन जाएगा मेरा ट्वाइस ऑफ जीरो से पाई बाई टू, ठीक है, log of sine x d x. I आ गया तुम्हारा ट्वाइस ऑफ जीरो से pi by two log sine x d x. अब इसमें फिर से ये क्या बन जाएगा, जीरो से pi by two log of sine pi by two minus x d x, ये बन जाएगा I equal to twice of zero से pi by two log of cos x d x. ठीक है, ये तुम्हारा बन गया log of cos x d x का। अब इसको थ्री को और फोर को फिर से ऐड कर देंगे, थ्री और फोर को फिर से ऐड करेंगे तो यहां से क्या आएगा, twice I equal to two times zero से pi by two log of sine x plus log of cos x d x. और बेटा log sine x लो plus log cos x को, log sine x plus log cos x को क्या लिख सकता हूं मैं, twice of I equal to zero से pi by two इस टू को भी बेटा मैं अंदर लेके चला गया, twice log, twice log sine x cos x d x, twice of I यहां से क्या हो जाएगा, जीरो से पाई बाई टू, जीरो से pi by two log of sine x, log of sine x plus log of cos x d x. अच्छा अब क्या, क्या काम करो बेटा, इससे तो फायदा हो नहीं रहा, तो इससे फायदा नहीं हो रहा तो रुको, इसको मैं ऐसे लिख लेता हूं, इसको मैं ऐसे लिख लेता हूं। क्या करना है अब, मैंने इस टू से ये टू गायब कर दो, I equal to zero से pi by two log sine x plus log cos x plus log two minus log two, log two को ऐड एंड सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब बेटा ये तीनों मिला के क्या हो जाएगा, I equal to zero से pi by two log of sine two x बन जाएगा, क्योंकि two sine x cos x multiply में माइनस लॉग ऑफ टू। और अब इसका तुम integration कर लोगे, ठीक है, अब इसका तुम integration कर लोगे बेटा, integration कर लोगे तुम्हारा आंसर आ जाएगा, ठीक है, यहां से कर लोगे, बिल्कुल सिंपल है अब तो, ठीक है। तो इसका integration तुम कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा। टू एक्स को चाहो तो टी पुट कर लेना, उससे सिंप्लीफाई कर लेना, आंसर आ जाएगा तुम्हारा। चले आगे देख लो, ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा था, इसमें बहुत सारी ये कैलकुलेशन थी। पहले आपने इसको पाई माइनस एक्स लिखा, फिर इन दोनों को ऐड किया, ऐड किया तो ये, ये बन गया, फिर आपने फिर से ये वाली प्रॉपर्टी लगाई, फिर आपने दूसरी प्रॉपर्टी लगाई, इन दोनों को ऐड किया, तब आपका जाके सिंप्लीफाई हुआ है, तब जाके आपका सिंप्लीफाई हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, zero to a root x upon, अब इसमें फिर से पहले वाली प्रॉपर्टी सिंपल प्रॉपर्टी लगानी, I equal to zero to a under root a minus x upon under root a minus x plus under root a minus a minus x d x. ये क्या बन जाएगा यहाँ से, जीरो से a under root a minus x upon under root a minus x plus under root x. इन दोनों को ऐड करना, ट्वाइस ऑफ आई तुम्हारा बन जाएगा zero to a under root x plus under root a minus x upon under root x plus under root a minus x d x. ये कैंसिल आउट होके one d x, twice of I equal to x, zero से ए, आई आ जाएगा तुम्हारा ए बाई टू, आई आ जाएगा तुम्हारा ए बाई टू। सिंपल, पहली प्रॉपर्टी लगते ही इतना ज़्यादा सिंप्लीफाई हो जाता है, जैसे ही पहली प्रॉपर्टी लगाते हो एकदम सिंप्लीफाई हो जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखो, zero to four x minus one d x. अब बेटा एक्स माइनस वन मोड जो है ये क्या होगा, ये हो जाएगा minus of x minus one जब x बिलोंग करेगा जीरो से लेके वन तक, और ये हो जाएगा x माइनस वन जब x बिलोंग करेगा वन से लेके फोर तक। तो यहाँ से क्या आएगा, zero to one minus of x minus one d x plus one to four x minus one d x. इसको सिंप्लीफाई कर देना, जीरो से one, one minus x d x plus one to four x minus one d x. अब इसका integration तुम जानते हो, इसका integration को सिंप्लीफाई करोगे आपका आंसर आ जाएगा। इसके integration को बेटा जैसे ही सिंप्लीफाई करोगे आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर? देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आओ। Show that zero to a f x g x d x equal to twice of zero to a f x d x if f and g are defined as f x को डिफाइन किया f of a minus x और g g x plus g a minus x, ये दिया आपको फोर। ये दो कंडीशन आपको दी हुई है, ठीक है। integration आपको क्या दिया है, आई दिया है zero to a f x g x. अच्छा, इसको बेटा मैं ये लिख लूं, इसको लिख लेता हूं zero to a f of a minus x g of a minus x. ये तुम्हारा आई बन गया, ये आपका आई बन गया बेटा। I equal to zero to a f of a minus x g of a minus x d x. इन दोनों को ऐड कर देते हैं, इन दोनों को बेटा ऐड कर देते हैं। ऐड करोगे तो twice of I equal to zero to a f x g x plus f of a minus x, अच्छा डी एक्स तो साथ चल ही रहा है बेटा, a minus x g of a minus x d x, ठीक है। अब f of a minus x तुम्हें पहले ही दिया एफ ऑफ एक्स के बराबर, f of a minus x f of x के बराबर दिया zero to a f x g x plus f of a minus x f x के बराबर दिया g of a minus x d x. अब बेटा क्या करना, एफ ऑफ एक्स को कॉमन ले लेना, twice of I equal to zero to a f of x common लोगे तो g of x plus g of a minus x d x. Zero to a g of x plus g of a minus x four के बराबर दिया है तो four times f x d x. तो integration आई यहां से तुम्हारा हो जाएगा zero to a twice of f x d x, यानी कि ये two times zero to a f x d x, hence proved.
सिंपल, आप कैलकुलेशन करते चले गए, अपने आप ही सिंप्लीफाई हो गया बेटा। आप जैसे ही कैलकुलेशन करते चले गए अपने आप ही सिंप्लीफाई होके आंसर दे दिया। क्लियर है एकदम? बहुत सिंपल क्वेश्चन था। कई बार लगता है सर प्रूव कैसे करें, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। क्लियर हुआ? बहुत बढ़िया। नेक्स्ट देखो बेटा, values of minus pi by two से माइनस पाई बाई टू से pi by two x cube plus x cos x plus ten to the power five x plus one d x. देखो बेटा, हर एक फंक्शन को अलग अलग ट्रीट करो। एक्स क्यूब आपका ओड फंक्शन है, एक्स कोस एक्स आपका ओड फंक्शन है, ten to the power five x आपका ओड फंक्शन है। तो ये तीनों तो इंटीग्रल की वैल्यू जीरो देने वाले हैं, ये तीनों तो इंटीग्रल की वैल्यू जीरो देने वाले हैं। सिंपल क्या बचेगा, माइनस पाई बाई टू से pi by two one d x, minus pi by two से pi by two one d x, ठीक है। और ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ट्वाइस ऑफ जीरो से pi by two one d x, माने twice of pi by two, यानी आपका pi. Simple simple pi answer आएगा। पाई आंसर है आपका सी ऑप्शन, पाई आंसर है सी ऑप्शन, तो ये मैं टिक कर दूंगा। सिंपल भाई, ये ओड, ये ओड, ये ओड, ये तीनों जीरो देने वाले, मेरे लिए काम ही सिंपल सा रह गया। तीनों ओड होते ही काम ही सिंपल सा रह गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीरो से pi by two log of four plus three sine x upon four plus three cos x. इसमें पहले वाली प्रॉपर्टी लगाओ तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, I इक्वल टू जीरो से pi by two log of four plus three sine x की जगह sine pi by two x आएगा तो कोस एक्स हो जाएगा, upon four plus three cos x की जगह cos pi by two x मतलब साइन एक्स आ जाएगा डी एक्स। अब इन दोनों को ऐड कर दो बेटा, ट्वाइस ऑफ आई जीरो से pi by two log a plus log b मतलब लॉग ए इंटू बी, तो four plus three sine x upon four plus three cos x into four plus three cos x upon four plus three sine x d x. ये से ये गया, ये से ये गया, लॉग ऑफ वन बच गया। ट्वाइस ऑफ आई जीरो से pi by two log of one d x. ये क्या आंसर देने वाला है, ये आंसर आपका देने वाला है बेटा जीरो, यहां से आई आएगा आपका जीरो। सिंपल।
तो पूरी इस एक्सरसाइज में बेटा हमें लगानी थी बस प्रॉपर्टीज, और वो जो ये वाली प्रॉपर्टी है zero to a f of x d x, zero to a f of a minus x d x, इसका तो हमने भरपूर इस्तेमाल किया है और एकदम ही आपको सिंपल इसने आंसर्स दे दिए हैं। ठीक है, तो लगातार हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, ऐसे ही आपके लिए ढेर सारे क्वेश्चन, ढेर सारे कंसेप्ट हम लेके आ रहे हैं। ठीक है, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। आपकी प्रिपरेशन के लिए ऑल द बेस्ट। वीडियो देखने के लिए थैंक यू बेटा, और अगर आपकी वीडियो में हेल्प हो रही हो तो you can like, share and subscribe. Thank you बेटे।